बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम to our dear students, welcome to my YouTube channel Raza Latif. आज के लेक्चर में हम सभी स्टूडेंट्स Complex Analysis-II जिसका Course Code:MTH-504 lecture number 3 MCQ से रिलेटेड करने जा रहे हैं। प्रीवियस जो लेक्चर्स गुजरे हैं इनमें हमने Complex Analysis-II के MCQs को स्टार्ट किया हुआ है और जो कि फाइनल Exams GCUF के हवाले से इम्पोर्टेंट कंसीडर किए जाते हैं। Complex Analysis-II में अगर आप ये MCQs जो मैं अपने चैनल में अपलोड कर रहा हूँ, अगर आप इन्हें प्रिपेयर कर लें फाइनल एग्ज़ाम से पहले तो आपके लिए ये बेनिफिशियल साबित होंगे। तो आप लाजमी तौर पर सभी स्टूडेंट्स प्रिपेयर करके जाइएगा। जो मैं ये MCQs सभी अपलोड करूँगा तो आप इनको अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा। अल्लाह पाक आप सभी का हामी नासिर हो। तो आज हम MCQ number 25 से ऑनवर्ड स्टार्ट करने जा रहे हैं, स्टेटमेंट कर रहे हैं कंटिन्यू। अगर कोई स्टूडेंट चैनल को अभी तक मेरे लाइक कमेंट सब्सक्राइब नहीं किया या न्यू स्टूडेंट्स हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि हर अपडेटिंग वीडियो लेक्चर्स आप तक बआसानी पहुंच सके। और कोई भी अपडेटिंग वीडियो लेक्चर मेरा होगा तो आपको फौरी उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, तो इसलिए आप सब्सक्राइब लाजमन कर दें और अपना पॉजिटिव फीडबैक कमेंट बॉक्स में लाजमी लिखा करो। तो कंटिन्यू कर रहे हैं MCQ number 25 की statement, Poisson integral is harmonic analogue of. Poisson integral जो हार्मोनिक है इसके लिए कौन सा मेथड अडॉप्ट किया जाता है ये बताना है। तो यहाँ पर हमारा काशी इंटीग्रल फार्मूला जो होगा ये करेक्ट है। काशी इंटीग्रल फार्मूला जो है ये पॉइसन इंटीग्रल में हार्मोनिक के तौर पे लिया जाता है, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। MCQ number 25 की स्टेटमेंट है the mapping W is equal minus iota z is. W is equal to minus iota z को हम जब सोल्व करते हैं, ये मैपिंग का जो चैप्टर हमारा चैप्टर नंबर 2 denis g zill से है, तो इससे रिलेटेड मैंने क्वेश्चन करवाए हुए हैं, आप प्ले लिस्ट फॉलो कर लीजिएगा। तो अगर इसे हम सोल्व करते हैं, इसकी मैपिंग ड्रॉ करते हैं तो ये रोटेशन फॉर्म में आएगा, तो यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन करेक्ट होगा। MCQ number 27 की स्टेटमेंट है image of x greater than or equal to under the function f of z is equal to z is.
यानी ये जो हमारे पास मैपिंग की फॉर्मेशन में यानी कि एफ ऑफ ज़ी आपको पता है डब्ल्यू के इक्वल होता है, तो W is equal to Z भी कह सकते हैं। तो F of Z is equal to जो ज़ी है इसमें हमारे पास जो ये डोमेन है इसकी, यानी image x greater than equal to two जो है, इसके लिए हमारा मैपिंग you में या वी में क्या रिजल्ट आएगा। तो एक्स रियल पार्ट है तो ऑब्वियसली ये जो एक्स रियल पार्ट है ये डब्ल्यू प्लेन में यू पे लाई करेगा। अगर यहाँ पर वाई होता तो फिर इसने अंडरस्टूड सी बात है कि इसने अगर वाई की वजह से फिर वो वी पे मैप करना था। अब यहाँ पर एक्स रियल पार्ट है तो इसने रियल पार्ट पे ही मैप करना है जो कि एक्स का यू पर मैप होता है। तो हमारा यहाँ पर u greater than और इक्वल टू जो है करेक्ट आंसर है। बाकी ये जो v है ये भी v और नॉन ये नहीं आएंगे, ठीक है। यहाँ पर रियल पार्ट की बात करेगा तो वो रियल पार्ट पे मैप करेगा। अगर यहाँ पर इमेजिनरी यानी कि अगर y की बात कर रहा होता तो फिर इसने v पे मैप करना था, ठीक है। और इनइक्वालिटी चेंज नहीं होती, इनइक्वालिटी एज it is ही रहती है। नेक्स्ट MCQ नंबर हमारे पास 28 की स्टेटमेंट है, the function f of z is equal है e raise to power z is conformal. बताना है कि ये हमारे पास जो गिवन फंक्शन है क्या ये कन्फर्मल एवरी पॉइंट पे है या कुछ ऐसे पॉइंट हैं जो कि लाई नहीं करवाएगा या जहाँ पर एनालिटिक नहीं होगा, वो बताना है हमने। तो यहाँ पर हमारा ये होल कंप्लीट प्लेन पे बात ट्रू है, मतलब ये इंटायर फंक्शन है, ये हमारा होल कम्प्लेक्स प्लेन पर डिफाइन करता है। किसी ऐसा पॉइंट मतलब कोई भी नहीं है जहाँ पर वो डिफाइन ना कर पाए, सभी पे डिफाइन करता है। तो ये e raise to power z conformal है at every point. MCQ number 29 की स्टेटमेंट है, pre image of infinity under the function f of z is equal a z plus b over c z plus d। यानी ये हमारे पास एल एफ टी की फॉर्मेशन होती है जिसको हम लीनियर फ्रैक्शन ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। और हमारे पास लीनियर फ्रैक्शन ट्रांसफॉर्मेशन की जो डेफिनेशन आती है ये अंडरस्टूड होता है, ये MCQs में बात लाजम करता है कि A D minus B C जो है ना क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में, यानी कि ये जो ए डी है यानी कि ऐसे मल्टीप्लाई करें ए डी और माइनस बी सी जो होगा, इन दोनों का आपस में जो डिफरेंस होगा वो ज़ीरो के इक्वल ना आए तो वो हमारा कन्फर्मल होता है। तो उस दौरान हम लोग लिखते हैं ए ओवर सी, यहाँ पर हमारा ए ओवर सी जो है करेक्ट आंसर होगा। यानी इस तरह की फॉर्मेशन के लिए हम लोग उसका ए ओवर सी रिजल्ट ले रहे होते हैं। तो ये हमारा ये पार्ट यानी कि करेक्ट है। MCQ नंबर 30 की स्टेटमेंट है, when f of z is equal e raised to power z divided by sin z then the winding number of the function in z modulus is equal to 2 is, यानी यहाँ पर हम हमने बताना है कि वाइंडिंग नंबर इस फंक्शन का क्या होगा। अब ये जो यूनिट सर्कल है ना, इसके अकॉर्डिंग हमने फंक्शन को ट्रीट करना होता है। यहाँ पर हमारा यूनिट सर्कल का रेडियस 2 है तो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट होगा, यानी कि 2 आंसर है।
तो नेक्स्ट है MCQ नंबर 31 की statement, all the zeros, zeros mean roots, roots कह दे या ज़ीरोज़ कह दे, एक ही बात है। All the zeros of the function z raised to power 5 plus 6z raised to power 3 plus 2z plus 10 is equal to 0 lies in the region। बताना है कि ये हमारे पास जो एक इक्वेशन है पॉलिनोमियल की फॉर्मेशन में, ये बताना है कि इनके जो रूट्स हैं कहाँ लाई करेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो रूट होगा ये मतलब इस फंक्शन के लिए जो एक्सेप्टेबल है 2 से 3 के बिटवीन होंगे, यानी कि ये z मॉडुलस 2 और 3 ओपन इंटरवल फॉर्मेशन में होंगे। ए पार्ट आपका करेक्ट है। अंडर नेक्स्ट MCQ नंबर 32 की statement, under the mapping f of z is equal iota a z a modulus is equal to 1 is domain is, मतलब बताना है कि ये जो हमारे पास फंक्शन है इसके लिए कौन सी फॉर्मेशन परफेक्ट है। तो ये जो हमारे पास गिवन फंक्शन है इसके लिए हमने चैप्टर नंबर 2, 2.3, 2.5, 2.2 एक्सरसाइज की हुई है डेनिस ज़िल से, उसी के रिलेटेड ये पार्ट है। तो यहाँ पर हमारा रोटेशन भी होल्ड करती है और ये मैग्नीफिकेशन भी करता है, तो ये रोटेटेड भी होगा और मैग्नीफाइड भी होगा। तो यहाँ पर C option is the correct answer. Next हमारे पास MCQ नंबर 33 की स्टेटमेंट है, any elliptic function is expressible in terms of, इनमें से यानी कि कौन सी फॉर्मेशन एलिप्टिक फंक्शन के लिए ट्रू है। तो एलिप्टिक के लिए वेस्ट्रास एलिप्टिक फंक्शन भी ट्रू होता है और जैकोबी एलिप्टिक फंक्शन भी ट्रू होता है। यहाँ पर हमारा वेस्ट्रास एलिप्टिक फंक्शन भी परफेक्ट है और जैकोबी एलिप्टिक फंक्शन भी परफेक्ट है, यानी कि सी ऑप्शन हमारा ठीक है, बोथ अबव। MCQ नंबर 34 की स्टेटमेंट आती है next, the mapping f of z is equal iota divided by z transforms lines onto, यानी कि जो हमारे पास ये W प्लेन यानी W is equal to f of z होता है, ठीक है, f of z is equal to iota over z, ये बताना है कि कहाँ पर ट्रांसफॉर्म करेगा। तो ये हमारे पास लाइन और सर्कल दोनों पे टच करता है, इट्स मीन हमारा ये बी पार्ट जो बी ऑप्शन है ये ठीक है, lines and circles. Last MCQs आज के लेक्चर का MCQ number 35, if the function is elliptic function then the winding numbers of the function is always. Winding number जो एनालिटिक फंक्शन में है वो हमेशा पॉजिटिव कंसीडर होते हैं, नेगेटिव हम लोग नहीं लेते। तो हमारा ए ऑप्शन करेक्ट है, पॉजिटिव नंबर। वाइंडिंग नंबर आप सभी स्टूडेंट ध्यान में रखिएगा कि वाइंडिंग नंबर हम लोग हमेशा पॉजिटिव ले रहे होते हैं, ठीक है, पॉजिटिव नंबर वाइंडिंग नंबर में आएंगे।
तो ऑनवर्ड MCQs इंशाल्लाह कमिंग लेक्चर्स में आप सभी स्टूडेंट्स को अंडरस्टैंड करवाएंगे इंशाल्लाह। आज का लेक्चर हमारा MCQ number 35 तक ही था। ऑनवर्ड अभी रिमेनिंग MCQs अभी रहते हैं, वो भी आहिस्ता आहिस्ता आप सभी स्टूडेंट को चैनल में इंशाल्लाह अपकमिंग लेक्चर में मिल जाएंगे। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ एंड स्टे ब्लेस्ड।